Hello students, welcome to mind nurture. मैं हूं कृष्णा। कैसे हैं आप सब लोग? मस्त, बढ़िया। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज हम लोग Biochemistry and clinical pathology का चैप्टर नंबर फोर का लेक्चर नंबर थर्ड है ना। हम लोग क्या पढ़ रहे हैं इस बार? इस चैप्टर में लिपिड्स को पढ़ रहे हैं और लिपिड्स के बारे में हमने काफी सारी बातें सीख ली, समझ ली, ठीक है। यहां पर दो टॉपिक हमें कवर करने हैं, एक है cholesterol और दूसरा है लाइपोप्रोटीन, ठीक है ना। टाइप्स ऑफ लिपिड्स हैं ये। अच्छा, हमको cholesterol में बहुत ज्यादा नहीं पढ़ना। सिलेबस बोल रहा है कि cholesterol का तुमको स्ट्रक्चर पता होना चाहिए, उसके फंक्शन पता होना चाहिए, थोड़ी बहुत एक्स्ट्रा बातें सीख लेंगे उसके बाद भी, ठीक है। Lipoproteins मैं बता दूं, मैं पहले भी कवर करा चुका हूं, कहां कवर कराया है याद दिलाऊंगा अभी तुम लोगों को। उसके टाइप्स भी कवर करवाए हैं, कंपोजिशन भी कवर करवाए हैं और फंक्शन भी कवर करा चुका हूं मैं पहले, है ना। शायद वहां पे कुछ बच्चों को ये एक्स्ट्रा लगा होगा। खैर आते हैं, तो हमें केवल इतनी ही बातें इसकी समझनी है, बहुत ज्यादा डिटेलिंग में जाने की हमको जरूरत नहीं है। तो आओ स्टार्ट करें। तो cholesterol क्या होता है? तो cholesterol क्या है, है ना, हमें पता है लिपिड की प्रकार है एक, ठीक है। होता कैसा है समझते हैं इसको। देखो फिर इसके बारे में थ्योरी पढ़ लेंगे। तो इसके अंदर ये चार रिंग पाई जाती हैं, एक दो तीन चार, मिल गई चार रिंग, ठीक है। अब यहां पे तुम्हें एक चीज का ध्यान देना है, इसका स्ट्रक्चर इंपॉर्टेंट है तो तुमको बनाना सीखना है, है ना। इसको हम लोग स्टीरॉल रिंग भी कह देते हैं, एक दो तीन चार, ठीक है। उसके बाद क्या है, तुम्हें कैसे बनाओगे मैं बताता हूं। यहां पर एक ही डबल बॉन्ड है, ठीक। समझते हैं यहां पर रिंग को एक बार समझा देता हूं मैं कि कैसे बनाओगे। तो हमारे पास कितनी है, चार रिंग है, जिसमें एक हमारे पास घर है। तो सिंपल तरीका है, क्या करना है, दो रिंग, बेंजीन रिंग तो बनानी आती होंगी मेरे ख्याल से, जिनको नहीं आती है अब दिक्कत हो जाएगी उनको फिर, ठीक है। अब जो तीसरा है ना, तीसरे बच्चा क्या करता है, थोड़ा सा कंफ्यूज हो जाता है। यहां पे भी चलो तीन रिंग एक साथ बना लो समझने के लिए। अब इसमें क्या करना है, नीचे ना करते हुए तुम लोग इसको यहां कर लोगे। एक मिनट, थोड़ा गड़बड़ हो गया ये। तीन रिंग तो बना लें पहले हम लोग, ठीक है। अब यहां पर क्या है, इसका पार्ट यहां से स्टार्ट करेंगे, ये समझ में आया। दो रिंग साथ साथ में और फिर दो रिंग साथ साथ में। अगली जो रिंग होगी वो पूरी तो है नहीं, उसमें क्या है, ये है। क्लियर है, बात समझ में आई? फिर से समझो इसे, फिर समझाता हूं। दो रिंग तो साथ में बना ही लोगे, आसान हो गया। फिर अगली जो रिंग बनाओगे उसमें उसका छोर ये लाएगा, इस तरह से कर दोगे, मतलब वी शेप नीचे ले लोगे। फिर इस रिंग को कंप्लीट कर लेना है, ठीक है। अगली रिंग हमारी क्या है, नीचे नहीं है, इसे प्लेन कर देना है। क्लियर है बातें? अब क्या करना है, जो लास्ट वाला घर है उसकी छत पे हमें एंटीना बांधना है। उसकी छत पे हमें क्या बांधना है, एंटीना। अब एंटीना देखो कैसे बंधेगा, एंटीना कुछ ऐसा बंधेगा कि उसमें भी हमको हमारे दो घर नजर आएंगे, एक और घर, घर की दो छतें नजर आएंगी। दिख गई दो छतें। एक एंटीना ऐसा बांधना है, इसको हम ऐसा समझ लें, देखो कितना आसान हो जाएगा अभी, ठीक है। हम इसको ऐसा समझ सकते हैं क्या कि है ना, दो पहाड़, दो पहाड़ ले लिया हम लोगों ने, ठीक है, और इसको ले जा करके यहां पे चिपका देंगे ऐसे। क्लियर है, आसान हुआ। अब देखो स्ट्रक्चर हमारा तैयार हो गया। अब ये थोड़ा याद रखना पड़ेगा, यहां पर हमारे पास क्या है, डबल बॉन्ड है। उसके अलावा यहां पर क्या निकले हुए हैं, कुछ पार्ट्स निकले हुए हैं इसके, उसको समझते हैं। अब जो इसका लास्ट वाला पार्ट है उसमें क्या कर दोगे, एक ऐसा, एक, एक भी ऐसा कर दोगे, ठीक है, या इसको ज्यादा बेटर रहेगा ऐसे ना करके एक ऐसा किया है तो एक ऐसा कर दोगे। क्लियर है। ऐसा करने में दिक्कत आए तो कुछ और भी कर सकते हो, एक यहां निकाल दोगे, मतलब घर के दोनों सिरे पे क्या है ऐसे, यानी हम कह सकते हैं ये डब्लू बन गया। क्या बन गया, डब्लू बन गया। ये क्या बन गया, ये डब्लू टाइप का। तो इस तरह से याद कर लेंगे इसको, एक यहां निकाल देंगे और एक यहां निकाल देंगे, मतलब दो ज्वाइंट जो बच रहे हैं जहां जहां रिंग जुड़ी है, एक एक स्ट्रक्चर वहां निकाल देंगे और एक अपना OH यहां लगा देंगे। क्लियर है। तो दो तीन बार प्रैक्टिस करोगे तो समझ में आ जाएगा कि करना कैसे है। इसका स्ट्रक्चर इंपॉर्टेंट है इसलिए मैंने बनवा दिया। अब देखो जो cholesterol का स्ट्रक्चर समझ गए, ये रहा cholesterol, ये इसने C H two C H two दिखा रखा। अब देखो ये फॉस्फोलिपिड, ये तो क्लियर है, फॉस्फोलिपिड क्लियर है ना, पढ़ चुके हैं पिछले चैप्टर्स में, ओ, पिछले लेक्चर में, है ना। ये क्या होता है, ग्लिसरॉल प्लस फॉस्फेट, नीचे क्या है, फैटी एसिड की चेन है। इनके बीच में ना यहां पर cholesterol लगा हुआ है, देख रहे हो, ये cholesterol है, ये cholesterol है, और इसमें भी ये जो OH वाला पार्ट है, हाइड्रोक्सिल वाला पार्ट है, ये आकर के यहां जुड़ता है, ठीक है ना। ये जो OH वाला पार्ट है ये आकर के यहाँ पे अटैच हो रखा है। तो दो फॉस्फोलिपिड के बीच में हमारा क्या पड़ा हुआ है, cholesterol पड़ा हुआ है। ये हमारे सेल मेम्ब्रेन को मजबूत करता है, मजबूती देता है एक तरह से। बात समझ में आ रही है, ठीक है। तो क्या कह रहा है, hydroxyl group makes the head polar, ये हेड को क्या बनाता है, पोलर बनाता है, and hydrophilic attracted to the phosphate, and hydrophilic attracted to the phosphate head of the on the periphery of the membrane, ठीक है ना। इसको पोलर बनाता है और हाइड्रोफिलिक बनाता है। तो हाइड्रोफिलिक वाला पार्ट बाहर होता है, हाइड्रोफोबिक वाला बीच में होता है। Carbon ring is not classed as a fat और an oil, cholesterol is a steroid, है ना। cholesterol क्या होता है हमारा, स्टीरॉइड होता है। अब जो नॉन पोलर पार्ट है, ठीक है ना, जो रिंग है उससे हमें कोई मतलब नहीं है। जो नॉन पोलर पार्ट है, non polar hydrophobic tail attract to the hydrophobic tail of the phospholipid in the centre of the membrane. जो नॉन पोलर पार्ट है या हाइड्रोफोबिक पार्ट है वो हाइड्रोफोबिक की तरफ चला जाता है। इस तरीके से ये बीच में घुसे होते हैं, कौन, cholesterol. क्लियर है। तो cholesterol को हमने समझ लिया कि अल्टीमेटली ये क्यों जरूरी होता है। cholesterol में हम लोग कहते हैं cholesterol बढ़ गया, cholesterol की जरूरत है हमारे शरीर में, सेल मेम्ब्रेन में इसकी जरूरत पड़ती है। क्लियर है। अब इसके बाद हम लोग क्या समझेंगे, फटाफट थ्योरी समझ के इसे निपटा देंगे, है ना, कितना आसान हो जाता है। आओ समझें।
तो क्या कह रहा है, cholesterol is a waxy, waxy होता है, fat like structural component of cell membrane है, फैट लाइक स्ट्रक्चरल कंपोनेंट है किसका, सेल मेम्ब्रेन का, and serve as the building block for synthesising various steroid hormone. और कई सारे स्टेरॉइड हार्मोन का ये बिल्डिंग ब्लॉक है, इसी की हेल्प से बनते हैं कई सारे हार्मोन। विटामिन डी भी बनता है और इवन बाइल एसिड भी इसकी हेल्प से बनता है। Beside their structural role providing stability and fluidity, cholesterol कह रहा है स्ट्रक्चरल रोल है जो इसका सेल मेम्ब्रेन में क्या है वो stability of fluidity. Cell membrane कैसी होती है, फ्लूइड टाइप की होती है, सेमी जैसे ना एक जेल टाइप का रहता है ये, एक तो ये प्रोवाइड करवाता है। उसके अलावा cholesterol also play a crucial, crucial एक निर्णायक रोल प्ले करता है रेगुलेटिंग द सेल फंक्शन, और बहुत से ये सेल फंक्शंस को भी कंट्रोल करता है। अब cholesterol के अंदर कितने कार्बन है, cholesterol is 27 कार्बन कंपाउंड, ध्यान रखेंगे कितने कार्बन है, 27 है ना। ये देखो यहां पर 27, कितने काउंट कर लिया हम लोगों ने, 27। क्वेश्चन है तुम्हारे पास आ सकता है। With the unique structure with the hydrocarbon tail, hydrocarbon की टेल है यहां पर हमारे पास, देख सकते हो ये टेल हाइड्रोकार्बन की, ठीक है, hydrocarbon tail, a central sterol nucleus है ना, वो जो चार रिंग है हमारे पास, ये क्या है, स्टीरॉल न्यूक्लियस है हमारे पास, ठीक, made of 4 hydrocarbon ring, जो किसका बना होता है, 4 हाइड्रोकार्बन रिंग का, एंड अ हाइड्रोक्सिल ग्रुप। ये जो स्टीरॉल न्यूक्लियस है, इतना हम कह सकते हैं, दिस इज द, ये इसको मिला करके दिस इज द स्टीरॉल न्यूक्लियस, ये हाइड्रोकार्बन चेन हो गई। क्लियर है बातें। Now the centre sterol nucleus और ring is a feature of all steroid hormone. ये जो सेंट्रल रिंग वाला टाइप का स्ट्रक्चर था, ये जितने भी स्टेरॉइड हार्मोन होते हैं उन सब में पाया जाता है। स्टेरॉल है तो इसीलिए स्टेरॉइड हार्मोन कहा जाता है। The hydrocarbon tail and the central ring are non polar. जो हाइड्रोकार्बन रिंग होती है और जो टेल है वो नॉन पोलर होते हैं and therefore do not mix with water, और इसीलिए पानी से मिक्स नहीं होते हैं। देयरफॉर cholesterol यानी कि lipid is package together with apoprotein. इसी वजह से cholesterol जो है एपोप्रोटीन एक प्रोटीन होती है जो उसको कैरी करने में हेल्प करती है, एक उसके साथ क्या करेगा, ये मिक्स हो जाएगा, बंध जाएगा, in order to be carried through the blood circulation as a lipoprotein. अब देखो यहाँ पे लाइपोप्रोटीन वर्ड आ गया, यानी कि जो लिपिड्स होते हैं एक खास प्रोटीन के साथ जाके जुड़ जाएंगे, जिससे कि ब्लड में क्या हो सके, इजीली सर्कुलेट होकर के जा सके अपनी मंजिल की तरफ जहां इनको जाना है, जहां हमारी बॉडी में पहुंचना है, ठीक है। तो जो प्रोटीन के साथ जुड़ती है उनको हम लोग क्या बोल देते हैं, एपोप्रोटीन बोल देते हैं। क्लियर है। Human can synthesize cholesterol de novo, खुद से बना लेता है, बाहर से जरूरत नहीं पड़ेगी। Can also obtain it from the diet, और डाइट से मिल जाता है इसे, तभी है ना जो खुद हमारी बॉडी बना रही है पर्याप्त है, क्योंकि इतनी ज्यादा जरूरत पड़ती है हमारी बॉडी में तो उसने खुद ही बना लेती है वो। तो इसलिए जब cholesterol बढ़ जाता है बॉडी में, इसलिए बाहर से डॉक्टर लोग कहते हैं भाई मत खाओ ज्यादा चिकना, cholesterol पाया जाता है, हमारी बॉडी की जरूरत नहीं है उसकी।
De novo synthesis occur in the liver and the intestine. कहां बनता है cholesterol? हमारे लिवर में और इंटेस्टाइन में। अब कह रहा है while all cells can synthesize cholesterol, ऐसा हो है कि सारे सेल cholesterol को सिंथेसाइज कर सकते हैं टू स्मॉल एक्सटेंट, बहुत ही थोड़ा सा। The liver is the major site of cholesterol synthesis. सबसे ज्यादा cholesterol कहां बनता है? लिवर के अंदर। क्लियर है? नाउ स्ट्रक्चर ऑफ cholesterol ये हमने समझ लिया है। फंक्शन है ना, अगला क्या है? स्ट्रक्चर। टॉपिक में अपने दो ही हैं, स्ट्रक्चर और फंक्शन। फंक्शन क्या है? Building and maintenance of cell membrane. देखो अब समझ में आ रहा है सेल मेम्ब्रेन क्या, बिल्डिंग बनाना और मेंटेन करना। Essential in determination of cell membrane permeability, यही डिसाइड करेगा कि सेल किस चीज को अंदर लेगा सेल मेम्ब्रेन और किस चीज को बाहर निकालेगी, अंदर लेगी, ऐसे कौन से कंपाउंड या मॉलिक्यूल्स हैं। Necessary to production of sex hormone, sex hormone के लिए बहुत जरूरी है, यानी कि ईस्ट्रोजेंस और एंड्रोजेंस इसी की हेल्प से बनते हैं। Important for the production of adrenal glands release hormone, जो एड्रिनल ग्लैंड्स हार्मोन रिलीज करती है लाइक कॉर्टिसोल, एल्डोस्टेरोन, कॉर्टिकोस्टेरोन, ये भी इसी की हेल्प से बनते हैं, cholesterol की हेल्प से बनते हैं। Helpful in production of bile, bile के प्रोडक्शन में हेल्प करता है। Conversion of vitamin D from sunshine, सूरज की रोशनी से जो हमारे बॉडी में विटामिन डी क्रिएट होता है वो भी इसकी हेल्प से होता है। Important for metabolism of fat soluble vitamin like vitamin A D E K, ये जो विटामिन है इनके मेटाबॉलिज्म में इसका इंपॉर्टेंस है। Insulation of nerve fibre, nerve fibre को क्या करता है? इंसुलेट करता है। तो cholesterol हमारे लिए बहुत जरूरी है, उतना हमारी बॉडी बना लेती है। तो जिन लोगों को cholesterol की दिक्कत हो रही है यानी कि वो तो फैट खाना बिल्कुल छोड़ सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं, हमारी बॉडी पर्याप्त मात्रा में बना लेती है। अब इसी को थोड़ा सा मैंने क्या कर दिया, टैबुलेट कर दिया है। तो आओ देख लें, इस तरह से हम लोग को याद करना आसानी हो जाएगी। cholesterol क्या, precursor of vitamin D, vitamin D बनाने में हेल्प करेगा। प्लाज्मा लाइपोप्रोटीन, अभी लाइपोप्रोटीन पूरा समझ जाएंगे तो समझ में आ जाएगा। स्टीरॉइड हार्मोन प्रिकर्सर है, स्टीरॉइड में कौन कौन, एल्डोस्टेरोन और ईस्ट्रोजन, ये तो सेक्स हार्मोन आ गए थे। देन कॉर्टिकोस्टोर, कॉर्टिसोल, प्रोजेस्टेरोन और टेस्टोस्टेरोन, है ना, ये सारे क्या आ गया अपने स्टीरॉइड हार्मोन आ गया। Bile acid synthesis, nerve fibre को इंसुलेट करता है, मेम्ब्रेन की फ्लूइडिटी यानी कि मेम्ब्रेन को फ्लूइड बना के रखता है, मेम्ब्रेन होम्योस्टेसिस उसे मेंटेन रखता है। Lipid raft formation, lipid raft होता है मेम्ब्रेन में कब कई बार एक, एक जगह पर बहुत सारा cholesterol इकट्ठा हो जाता है, उनका खास फंक्शन होते हैं, वो अपने मतलब के नहीं है, तो सिंपल लिख सकते हैं लिपिड राफ्ट फॉर्मेशन, ठीक है ना। चाहे ऐसे याद कर लो, चाहे वो सादा पॉइंट याद कर लो, बात एक ही है। ये था केवल हमको cholesterol के बारे में इतना ही पढ़ना है, एक्स्ट्रा नहीं पढ़ेंगे, कोर्स में नहीं है। cholesterol अपने आप में बहुत बड़ा टॉपिक है, हमारे कोर्स में जितना दे रखा है हम लोग उतना ही पढ़ेंगे और समझेंगे। क्लियर है? लाइपोप्रोटीन, अब देखो मैंने लिखा हुआ है रेफर फार्माकोथेरापेटिक्स में हाइपरलिपिडीमिया, वही सारा मैंने यहां पर उतारा है। अब जिन लोगों ने हाइपरलिपिडीमिया में इसको अच्छे से पढ़ लिया है, समझ लिया, उनके लिए ये लेक्चर बड़ा आसान हो जाएगा। चाहो तो यहाँ पे वीडियो पॉज कर सकते हो और हाइपरलिपिडीमिया वाला एक बार ही देख सकते हो और फिर यहाँ आ सकते हो, या ताकि अगर वो याद हो तो, नहीं याद हो तो एक बार इसको यहाँ यहीं से देख लो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है ना, पूरा वही है। तो lipoproteins, ठीक है, साफ साफ लिखा हुआ है lipid plus proteins are particles made of protein and fats, है ना। लाइपोप्रोटीन क्या है, लिपिड और प्रोटीन के बने हुए हैं। तो देखो ये लाइपोप्रोटीन का एक हमारे पास स्ट्रक्चर है, अब इसके कंपोजिशन की बात करेंगे तो क्या कह रहा है, लाइपो, या हम कह सकते हैं lipoprotein comprise proteins and phospholipids.
फॉस्फोलिपिड पता ही है हम लोग क्या होता है, फॉस्फोलिपिड बोलते हैं, ये स्ट्रक्चर तुम्हारे दिमाग में आना चाहिए अब, सेल मेम्ब्रेन वाला। That transport cholesterol and triglycerides in the body. ये ही लाइपोप्रोटीन एक खास तरह का स्ट्रक्चर होता है, कंपोनेंट होता है, जो cholesterol और ट्राइग्लिसराइड्स को बॉडी के अंदर क्या करता है, ट्रांसफर करवाता है। तो हम देख सकते हैं एक पूरा सेल, ये देख रहे हो, ये गोले गोले से बने हुए हैं, है ना, ये एक क्या है हमारे पास फॉस्फोलिपिड्स है, एक पूरा बंद है ये, इसी के बीच बीच में कहीं कहीं प्रोटीन लगे हुए हैं, और इसके अंदर में क्या क्या है, एक तो ट्राइग्लिसराइड्स है, ठीक है, ये फ्री cholesterol तो इसके अंदर लगा हुआ है, ये फॉस्फोलिपिड हो गए, cholesterol bound to fatty acid, अंदर क्या भरा पड़ा है, ये cholesterol जो फैटी एसिड से क्या है बंधा हुआ है, ये अंदर वाले cholesterol को लेकर के लाइपोप्रोटीन ऊपर से कवरिंग कर लिया ना, ये ये लेकर के जाएगा ये, और जहाँ लेके जाना वहाँ छोड़ेगा जाकर के, ठीक है ना। तो यही है लाइपोप्रोटीन। इसका अगर कंपोजिशन की बात कर लें तो हम देख लेंगे क्या क्या है, triglycerides, protein, phospholipids, free cholesterol, cholesterol bound to free fatty acid. ये इसका कोर, कोर मतलब इसके सेंटर में क्या रहता है, cholesterol रहते हैं जो कि फैटी एसिड से बंधे हुए हैं। क्लियर है, सिंपल सी बात। आगे आए, outer surface of lipoprotein contain apolipoprotein, protein that binds lipids. बाहर क्या होता है, एपोलाइपोप्रोटीन है इसकी, ठीक है ना, जो लिपिड से बंधी हुई है। फॉस्फोलिपिड्स एंड फ्री cholesterol, ठीक है, फॉस्फोलिपिड्स होते हैं और साथ साथ में फ्री cholesterol होते हैं। तो ये सारी चीजें इसके आउटर सरफेस में। कोर, इसके सेंटर में क्या मिलेगा, यहां पर ट्राइग्लिसराइड्स, एका ट्राइग्लिस, ट्राइग्लिसरॉल भी कहते हैं हम लोग, है ना, और cholesterol ईस्टर, अंदर क्या बंधे हुए हैं, cholesterol ईस्टर इसके कोर में। तो ये हो गया हमारे पास क्या, लाइपोप्रोटीन। लाइपोप्रोटीन के कंपोजिशन की बात करें तो plasma protein particle contain variable proportion of four major element. बड़े बड़े मोटे मोटे बात करें तो cholesterol होता है इसके अंदर, कंपोजिशन की बात करें ट्राइग्लिसराइड्स हैं इसके अंदर भरे हुए हैं, फॉस्फोलिपिड का बना हुआ है, एंड स्पेसिफिक प्रोटीन का एपोप्रोटीन, एक खास प्रोटीन होती है जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, एपोप्रोटीन बोलते हैं, ठीक है। अब टाइप्स ऑफ लाइपोप्रोटीन याद होगा, ये भी करवाया था मैंने, ये डायग्राम भी दिया था मैंने, ठीक है ना। क्या होते हैं शुरुआत में, काइलोमाइक्रोन कहाँ बनते हैं, जब हम लोग फैट वगैरह खाते हैं हमारी बॉडी में, जो इंटेस्टाइन होते हैं खींचती है वहां से, फिर वीएलडीएल बनता है, फिर आईडीएल बनता है, एलडीएल बनता है, एचडीएल बनता है ना। ये एचडीएल वाला गुड होता है, इसके अंदर cholesterol ना के बराबर होता है, लाइपोप्रोटीन की मात्रा बहुत ज्यादा हो जाती है इसके अंदर, ठीक है। तो ये बैड माना जाता है। तो ये इस तरीके से इसकी वैरायटीज हैं, काइलोमाइक्रोन, वीएलडीएल, आईडीएल, एलडीएल। अब देख लेते हैं इनको फटाफट हम लोग, ठीक है। तो काइलोमाइक्रोन क्या है, दे डिलीवर डाइटरी ट्राइग्लिसराइड, जो हमने खाया है, and cholesterol to the liver and peripheral tissues. Chylomicron क्या है, ये वो स्ट्रक्चर है जो हमने फैट खाया है, एक खास तरह का स्ट्रक्चर बन जाता है, उसको ले जाकर के लीवर के पास ले जा गया, या हमारे जो बाहर की तरफ टिश्यूज हैं, फैट वगैरह चर्बी चढ़ जाती है ना चारों तरफ, वहाँ जाकर के क्या करेगा, इसे डिपॉजिट कर देता है जाकर के। तो काइलोमाइक्रोन्स क्या है, वो स्ट्रक्चर होते हैं किसके बने हुए हैं, cholesterol के अंदर cholesterol भर भर के होता है, ठीक है, जो कि उस cholesterol को या फैट को ले जाकर के लीवर के पास देना चाहता है ताकि लीवर उसके ऊपर काम करे, या जाके टिश्यूज में डिपॉजिट कर देगा। काइलोमाइक्रोन रेमनेंट, अब हुआ क्या, they are produced when triglycerides are removed from the chylomicron, ठीक है ना। ट्राइग्लिसराइड्स काइलोमाइक्रोन से जब रिमूव कर दिए जाते हैं, thus they are rich in cholesterol ester. अब उसके अंदर केवल क्या बचा, बहुत ज्यादा मात्रा में cholesterol ही cholesterol बचा हुआ है, तो उसे हम काइलोमाइक्रोन रेमनेंट कहते हैं। Very low density lipoprotein, they are made in the liver, ये लिवर में बनते हैं, and are rich in triglycerides, ठीक है ना। और इसके अंदर सबसे ज्यादा मात्रा में क्या पाया जाता है, ट्राइग्लिसराइड। यही काइलोमाइक्रोन जब पहुंचेगा लिवर उसके ऊपर काम करता है, cholesterol कम हटा देगा, तो केवल उसके अंदर क्या बचते हैं, ट्राइग्लिसराइड्स बचते हैं बहुत ज्यादा मात्रा में। तो ये वेरी लो डेंसिटी, इसके अंदर लाइपोप्रोटीन बहुत ही कम होती है। क्लियर है। Intermediate density lipoprotein, they are produced when triglycerides are removed from VLDL. जब ट्राइग्लिसराइड्स को भी हटा दिया जाता है वीएलडीएल से, thus like the chylomicron remnant they are rich in cholesterol. तो अब उसके अंदर क्या है, वापस से, जो उसके वापस से बोल रहा है, अब उसके अंदर क्या है, ट्राइग्लिसराइड हट गए हैं तो cholesterol की मात्रा बढ़ गई है। तो हम लोग इसको क्या है, because they are formed from VLDL, intermediate density lipoproteins are sometimes referred to as VLDL remnant, है ना। तो इसको हम लोग कई बार वीएलडीएल रेमनेंट भी कह देते हैं। खैर वो हमारे लिए इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, ध्यान के रखना आईडीएल, इसके अंदर किसकी मात्रा ज्यादा है, ठीक है। Now the low density lipoprotein, LDL, VDL पढ़ते होगे तुम लोग ना इस चीज को, सोचते हो कि अच्छा एलडीएल क्या होता है, है ना, जो बैड फैट होता है। आओ, they are produced after even more triglycerides are removed. अब क्या हुआ है, और भी ज्यादा ट्राइग्लिसराइड रिमूव कर दिया गया है from the very low density lipoprotein and their remnant, thus LDL is a very rich in cholesterol. अब इसके अंदर बहुत ज्यादा मात्रा में cholesterol है क्योंकि ट्राइग्लिसराइड्स काफी हद तक हटा दिया गया है, which it carries to the peripheral tissue. अब उस cholesterol को पेरिफेरल टिश्यूज यानी कि हमारे जो टिश्यूज है, फैट है स्किन वाली, उसके पास ले जाकर के वहां डिपॉजिट करने के लिए छोड़ा जा रहा है। LDL is sometime referred to as bad cholesterol. इसी को हम लोग क्या कहते हैं, याद रख लेंगे, बैड cholesterol बोलते हैं, because it distributes cholesterol throughout the body and vessels. पूरी बॉडी में ये cholesterol डिस्ट्रीब्यूट करते चला जाता है, इवन जब हमारी नसें होती है उनमें जाकर डिपॉजिट कर देगा, ब्लॉक कर देगा। फिर in the vessels the deposited cholesterol contribute to obstructive plaque formation and atherosclerosis, ठीक है ना। तो कहीं ना कहीं यहां पे मैं तुम लोग देख सकते हो क्या है और उनके फंक्शन को भी रिपीट कर दिया, वही चीज रिपीट कर दी मैंने यहां पर, ठीक है ना। इसको और भी आसान करूंगा, थोड़ा सा समझते जाओ भी। इन द वेसल्स ये डिपॉजिट कर देता है और क्या करेगा, प्लेक, प्लेक के बारे में समझाया था, जो डिपॉजिशन जमा होता है उसको हम एथेरोस्क्लेरोसिस, है ना, जो नसें हमारी ब्लॉक होने लगती हैं तो क्या बोलते हैं, एथेरोस्क्लेरोसिस। नाउ फिर आता है हाई डेंसिटी लाइपोप्रोटीन। इसके अंदर cholesterol ट्राइग्लिसराइड्स ना के बराबर है, लाइपोप्रोटीन बहुत ज्यादा मात्रा में है। HDL is mainly secreted by the liver, liver के द्वारा सिक्रीट किया जाता है एंड स्मॉल इंटेस्टाइन के द्वारा सिक्रीट किया जाता है। The liver which secrete 70 से 80% of the total HDL in plasma is the main source of HDL. हमारी बॉडी में मेन सोर्स ऑफ एचडीएल कौन है, लिवर है, इसलिए लिवर का हेल्दी होना बहुत जरूरी है, ठीक है। Apolipoprotein is the major structural protein And constitute the framework of HDL. Apolipoprotein he major part होता है इस प्रोटीन, इस एचडीएल का, और यही इसका फ्रेमवर्क होता है to bear phospholipids and cholesterol. अब इसका काम क्या होता है, हम लोग पहले सीख चुके हैं, जान चुके हैं कि यही क्या करता है, cholesterol को लेकर के वापस कहाँ आता है, लिवर के पास आता है, फिर लिवर उस cholesterol को डिस्ट्रॉय करवाता है, और फिर फाइनली क्या होता है, वो cholesterol होता है फीसेस के थ्रू बॉडी से बाहर निकल जाता है। ठीक है, तो they are the part of reverse cholesterol transport pathway. जो एलडीएल वगैरह थे वो बॉडी से कहां लेके जा रहे हैं, ब्लड से टिश्यूज के पास लेके जा रहे हैं। अब ये क्या कर रहे हैं, एचडीएल रिवर्स कर रहे हैं, टिश्यू से फैट को निकाल रहे हैं, carry cholesterol from the peripheral tissue to the liver, ये लिवर के पास लेके आ रहे हैं, वेयर cholesterol फॉर्म बाइल, फिर उस cholesterol क्या बन जाता है, बाइल में बना दिया जाता है, और रिमूव थ्रू द फीसेस, और उसको फिर कहां निकाल दिया जाता है, फीसेस के थ्रू निकाल दिया जाता है। फीसेस मतलब पॉटी, ठीक है ना। In addition to removing excess cholesterol, high density lipoprotein have various other anti atherogenic property. Cholesterol तो रिमूव करवा ही रहा है, इसकी कुछ एंटी एथेरोजेनिक प्रॉपर्टी भी होती है, यानी कि प्लेक को रिमूव करने में हेल्प करता है। So it, it they are, so it they are often referred to as good cholesterol. अब क्योंकि वो प्लेक हमारी नसों को ब्लॉक को खोल रहा है, इसीलिए हम इसे गुड cholesterol भी बोल देते हैं। तो देखो यहाँ पर क्या याद रखना है तुमको, शुरुआत कहां से हुई थी हमारी, काइलोमाइक्रोन से। ये देखो क्या है, ट्राइग्लिसराइड और cholesterol भर भर के, ठीक है। ब्लू वाला क्या है अपना ट्राइग्लिसराइड, ठीक है। देन आ गए वीएलडीएल। अब यहाँ पे हम देख सकते हैं जो ये वाला पार्ट है आधा रह गया, एपोलाइपोप्रोटीन बहुत ही कम है। यहाँ पे देखो एपोलाइपोप्रोटीन है ही नहीं, जरा सी, बहुत जरा सी है, ठीक है। यहाँ थोड़ी सी बढ़ गई। और येलो की बात करें तो फ्री cholesterol की मात्रा बढ़ गई। फिर आईडीएल में आ जाए तो लगभग लगभग क्या है, ये दोनों बराबर आ रहे हैं, फॉस्फोलिपिड्स मतलब आईडीएल में क्या है, cholesterol और ट्राइग्लिसराइड वाला पार्ट बराबर आ रहा है। देन एलडीएल में देखो जरा ये फ्री cholesterol कितना ज्यादा है, और एचडीएल में देखो तो अपने पास जो ग्रीन वाला पार्ट है एपोलाइपोप्रोटीन, ये बहुत ज्यादा बढ़ गया है। तो इसका साइज भी दे रखा है फिफ्टी हंड्रेड करके, तो साइज की इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, बट हाँ किसके अंदर किसकी क्वांटिटी ज्यादा है ये वो थोड़ा सा देख लोगे और याद कर लोगे। क्लियर है। फंक्शंस ऑफ लाइपोप्रोटीन, अब देखो सबका chylomicron, fragments of chylomicron, VLDL, IDL, LDL, HDL, सबके अलग अलग फंक्शन दे दिए मैंने। कहां से ओरिजिन होता है, काइलोमाइक्रोन इंटेस्टाइन से बनेगा, ठीक है, इंटेस्टाइन में क्रिएट होता है। फ्रेगमेंट्स ऑफ काइलोमाइक्रोन प्लाज्मा के अंदर, वीएलडीएल लिवर में, आईडीएल प्लाज्मा में, एलडीएल प्लाज्मा में, एचडीएल लिवर एंड इंटेस्टाइन में, सबके फंक्शन दे रखे हैं, ठीक है। Chylomicron absorption of fat from the diet, उसको एब्जॉर्ब करके लेके आता है टिश्यू के पास। Fragments of chylomicron deliver fat from the diet to the liver, diet से कहां लेके जाएगा, जब हमने खाया फैट उसको लिवर के पास पहुंचाएगा। वीएलडीएल कहां बनता है, लिवर में। ट्रांसपोर्ट करता है triglyceride from the liver to the other tissue, liver से टिश्यू, ऐसे याद रख लेंगे इसको, केवल लिवर में बना तो लिवर से टिश्यू जा रहा है, एलटी कर लेंगे इसको, ठीक है ना। देन आईडीएल प्लाज्मा में initial product form from VLDL catabolism, VLDL catabolism के बाद ये पहला प्रोडक्ट बनता है।
ठीक है, एलडीएल की बात करें, ट्रांसपोर्ट cholesterol ईस्टर्स, जो cholesterol ईस्टर्स होते हैं इनको ट्रांसपोर्ट करता है ये। एचडीएल रिमूव करता है excess cholesterol from the tissues and lipoproteins and remodels lipoprotein, और जो lipoproteins हैं उनको रीमॉडल करता है, ठीक है, जिससे कि हेल्प होती है हमारे पास एक्सेस cholesterol को बॉडी से बाहर निकालने में। बात समझ में आ रही है? तो ये इसके फंक्शन हो गए। कुछ और फंक्शन अगर तुम्हें याद है, इनको सेपरेट करके लिखना चाहते हो सेपरेट करके लिख दो, साथ में देना चाहते हो साथ में दे दो, अलग से लिखना चाहते हो जो मर्जी जैसा करना चाहो फंक्शन अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हो, उसमें कोई दिक्कत नहीं। हमें फंक्शन पता होना चाहिए केवल, ठीक है ना। बात समझ में आ रही है? हमें केवल क्या पता होना चाहिए, फंक्शन। क्लियर है? तो ये था हमारे पास cholesterol और लाइपोप्रोटीन के बारे में बातें अकॉर्डिंग टू सिलेबस, है ना। किसी बुक में वो दिया हुआ, किसी बुक में वो दिया, हमें उससे कोई लेना देना नहीं है, हमें उससे कोई मतलब नहीं है, ठीक है। सिलेबस जो पीसीआई का आया हुआ है हम उसी के अकॉर्डिंग स्ट्रिक्टली चल रहे हैं। क्लियर है बातें? तो पढ़ते रहें, रिवाइज करते रहें और ऑल द बेस्ट।